हाय गाइस, सब कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो भी छात्र इंडियन आर्मी की तैयारी कर रहा है और एग्जाम मैं आपसे वादा करता हूं, जो क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं इन क्वेश्चनों को याद करके आप 100% क्लियर हो सकते हैं। मतलब कि 100% एग्जाम में ये बनेंगे। ये Paper Hacker आपसे खुद कह रहा है, इस बात को याद रखना, ठीक है। तो कुछ भी हो जाए, मैं इन क्वेश्चनों को मैं आपको 50 वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा और 50 में से जो 50 वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा जीके जीएस की, जिसे कहते हैं समान ज्ञान। देखिए एक बात याद रखिए, हमारा जो समान ज्ञान होता है, ठीक है, समान ज्ञान से जो क्वेश्चन हमारे पूछे जाते हैं वो 15 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, प्लस 15 समान विज्ञान से पूछे जाते हैं। मतलब कि टोटल जो क्वेश्चन बनते हैं हमारे, वो हमारे मतलब कि समान जीके जीएस से जो क्वेश्चन बनते हैं वो 30 क्वेश्चन बनते हैं। तो 30 क्वेश्चन इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे और इन क्वेश्चनों से जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं उन क्वेश्चनों को भी देखेंगे, क्योंकि हमें एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा तभी हम अच्छे नंबर से पास हो पाएंगे। और मैं आपसे वादा करता हूं 30 नंबर, आप लगभग 50 नंबर का आपका पेपर होता है, जिसमें से 15 क्वेश्चन मैथ के आते हैं प्लस 5 क्वेश्चन रीजनिंग के आते हैं। मैथ और 5 क्वेश्चन रीजनिंग वाले, इन दोनों को भी मैं कॉम्बो करके वीडियो बनाऊंगा। मतलब कि 20 जो क्वेश्चन होंगे वो अलग इसके वीडियो में ही, मतलब कि अलग वीडियो में डालेंगे, ठीक है। जीके जीएस की एक वीडियो बनाएंगे और मैथ और जो आपको जो रीजनिंग है, जो 5 क्वेश्चन रीजनिंग के और 15 क्वेश्चन मैथ के पूछे जाते हैं, उसकी वीडियो अलग बनाएंगे, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं केवल जीके जीएस से रिलेटेड 30 क्वेश्चन जो मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। 2022 में आने वाले क्वेश्चन बता रहा हूं, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इससे बाहर कुछ नहीं जाने वाला। तो देखो अच्छे तरीके से देख लो, पहला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे है, इस क्वेश्चन का आंसर दो, एक बार कोशिश करो कमेंट सेक्शन में आंसर दो, बताओ क्या रहने वाला है। तो आप सभी लोगों का आंसर आएगा कि पानीपत की जो तृतीय लड़ाई हुई थी, जो तीसरी लड़ाई हुई थी, वो मराठों और किसके बीच में हुई थी, ये बताइए। तो मराठों द्वारा पराजित किए हुए थे, तो मराठों किसको द्वारा पराजित हुए, जो मराठे थे, मराठा कह सकते हैं, किसके द्वारा पराजित हुए थे तो तृतीय लड़ाई में। तो आप कहोगे जो देखिए, यदि हम तृतीय लड़ाई की बात, पहले पहली लड़ाई की बात करेंगे, यदि फर्स्ट लड़ाई की बात करें, पानीपत के फर्स्ट लड़ाई कब हुई थी, तो आप कहोगे 1526 में हुई थी। कब हुई थी भाई? 1526 में। किस किस के बीच हुई थी? तो आप कहोगे बाबर के बीच हुई थी और इब्राहिम के बीच हुई थी। किसके बीच हुई थी? बाबर और हुई थी इब्राहिम के, ठीक है। इब्राहिम, इब्राहिम लोदी था, उसके बीच में हुई थी, यही तो हुई, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुई। उसके बाद में सेकंड यदि युद्ध की बात की जाए तो कब हुआ था, तो आप सभी कहेंगे 1556 में हुआ था। अरे 1556 में तो हुआ था, लेकिन किस किस के बीच में हुआ था? तो कहोगे एक बाबर का सेनापति था। कौन था भाई? सेनापति, याद रखना, बाबर का सेनापति था, क्या था उसका नाम? था बैरम। क्या था? बैरम खां, याद रखिए। दूसरा किसका था? बैरम खां, बाबर का सेनापति था। उसके बाद में एक था शेरशाह सूरी का सेनापति, शेरशाह, ठीक है, याद रखिए, शेरशाह, ठीक है, शेरशाह सूरी था, उसका क्या था? सेनापति था। उसका नाम क्या था? हेमू। उसका नाम क्या था? हेमू।
बैरम और हेमू के बीच में क्या हुआ? युद्ध हुआ। कौन सा? पानीपत का तृतीय युद्ध, ठीक है। अब उसके बाद में अब आ गई हमारी पानीपत का तृतीय युद्ध। तृतीय युद्ध कब हुआ था? तो आप कहेंगे ये हुआ था 1761 में। जब 1761 में जब पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था तो किस किस के बीच हुआ? अब ये बात हमारी आ जाती है। तो पहला हुआ था, देखो तृतीय युद्ध हुआ था वो मराठों और किसके बीच हुआ था? तो आप कहोगे अब्दाली के बीच में। याद रखिए अब्दाली क्या होता है? Ahmad Shah Abdali. Option number C is right. कोई क्लियर? यहां से हमारे तीन क्वेश्चन क्लियर हुए मेरे दोस्त। कितने हुए? तीन क्वेश्चन। अब कभी भी एग्जाम में यह आ जाए कि ये बता दो भाई पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ, तो आपको बाबर इब्राहिम के बीच में हुआ। पानीपत का द्वितीय युद्ध किसके बीच में हुआ, तो आपको जो बाबर का सेनापति था वैरम और शेरशाह सूरी का सेनापति था हेमू, उन दोनों के बीच में हुआ था। कब हुआ था? 1556 में हुआ था। सिंपली आप कह देंगे कब हुआ था भाई? 1556 में हुआ था। आप यही तो कहेंगे। अब अब आपके अंदर क्या है? अब भाई अब जुनून आ गया है, छप्पन में हुआ। अब फर्स्ट की बात करें तो 1526 में बाबर इब्राहिम के हुआ। तीसरे युद्ध की बात करें मराठों के बीच में हुआ था और किसके? अब्दाली के बीच में हुआ, अहमद शाह अब्दाली। बस खत्म, तीनों क्वेश्चन क्लियर हो गए। ऐसे क्वेश्चन को पढ़ोगे ना तब हमें, अब देखो यहां से कभी ये तीनों यदि पानीपत का कोई भी युद्ध आपसे पूछ लेता है एग्जामर तो आप छोड़ के नहीं आएंगे। ओके, क्लियर हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को एक बार देखते हैं। मैं आपसे वादा करता हूं कि 2022 का कोई भी पेपर हो, आप Army gd का पेपर देने वाले हैं, आप क्लर्क का पेपर देने वाले हैं, आप नर्सिंग का पेपर देने वाले हैं, तो मैं आपसे वादा करता हूं ऐसे क्वेश्चन कोई बाहर नहीं जाएगा। समझ रहे हो? दूसरे क्वेश्चन को देखो। दूसरा क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? भाई देखो याद रखना, प्रदेशों की राजधानी जरूर याद कर लेना। हमारे कितने प्रदेश हैं? उन सभी प्रदेशों, 28 प्रदेश है, केंद्र शासित प्रदेश 8 है, 28 प्रदेश है, तो इनको सबकी राजधानी बहुत जरूरी है। तो कैसे याद करोगे? आपको पता है हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है, तो आपको हिमाचल प्रदेश की शिमला है, सभी को पता है भाई हिमाचल प्रदेश की क्या है? शिमला है। देहरादून किसकी है? यूके उत्तराखंड की राजधानी है, ये सभी को पता है। बस खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बाकी किसी की राजधानी नहीं है, मंडी फंडी किसी की राजधानी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन आपके सामने, इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन बताओ क्या होगा। एक बार सबसे पहले देखता हूं कौन देता है क्वेश्चन को देखते ही। यहां कह रहा है स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, ये किसने कहा था? बताओ। स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, ये किसने कहा था? बताओ। ये किसका नारा है? नारा पूछ लेते हैं आपसे, किसका नारा है बताओ। <clears throat> देखते हैं कौन देता है इसका आंसर, देखते हैं कौन देता है इसका सबसे पहले आंसर। स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार। अब देखो जी हां, जब जन्म की बात आती है, ट्रिक देख लो। अब ट्रिक बता रहा हूं मैं तुम्हें, ट्रिक कैसे। आप कहोगे भाई जन्म सिद्ध, जन्म का मतलब क्या है भाई? जन्म जब होगा तो हमें क्या लगाते हैं भाई? तिलक लगा देते हैं, पता है तुमको, तिलक लगा देते हैं। जब किसी बच्चे का जन्म होता है तो तिलक लगा देते हैं, एक काला सा, काला कैसे लगा देते हैं? काला सा तिलक लगा देते हैं, उसे नजर ना लगे, कहते हैं उसे नजर ना लगे। भाई नजर ना लगे तिलक तो गंग, बाल गंगाधर तिलक। जन्म की बात करें, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है तो तिलक हो जाएगा। आप सिंपल याद कर लो, क्या दिक्कत किसी को, कोई दिक्कत किसी को बताओ मुझे। आप बिल्कुल सिंपल तरीके से ट्रिक से याद करो ऐसे क्वेश्चनों को, हमेशा कभी नहीं भूले हुए। जन्म जब होगा तो क्या लगाएंगे? तिलक लगा देते हैं, काला सा टीका लगा देते हैं।
ठीक है, उसे नजर ना लगे। एक इनका और था, जैसे बहुत सारे थे, एक था इनकी प्रगति स्वतंत्रता की निहित, इस ये भी इस, इनका नारा था, कई नारा थे इनके, कोई इशू नहीं है। लेकिन एक बात और ध्यान रखो, कभी कभी आपसे पूछ लेगा है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का भी नारा कभी आ जाता है एग्जाम में, तो आप कहोगे तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, सबसे प्रसिद्ध नारा है। कभी पूछ लेता है कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, किसका है, तो आपको सुभाष चंद्र बोस का है, ठीक है। आजादी कहते हैं आजादी दी नहीं जाती ली जाती है, ये भी सुभाष चंद्र बोस ने कहा था, ठीक है। और ऐसे बहुत सारे, और देखिए बात करूं भगत सिंह के नारे की, एक दो नारे, नारे आपको बता दूं, जैसे कि कहता है मेरा धर्म मेरे देश की सेवा करना है, ये उन्होंने कहा था। तो कुछ नारे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा प्रसिद्ध नारे सुभाष चंद्र बोस के और बाल गंगाधर तिलक के ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। इनको मैंने आपको बता दिया, आप इस प्रकार से याद कर लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आप नोट भी कर सकते हैं, मैं जो बोल रहा हूं आप एक कॉपी के नोट्स भी कर सकते हैं, बहुत जरूरी रहेगा आपकी लाइफ के लिए। उसके बाद में यहाँ देखो, अंतरराष्ट्रीय, यहाँ कह रहा है अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है, सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे, क्या रहेगा बताओ, इसका आंसर क्या होगा। एक बार सबसे देखते हैं, सबसे पहले कौन देता है इसका आंसर। अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय कहाँ है, सभी का आंसर आना चाहिए क्या, दुबई। कहाँ है भाई, दुबई। अब दुबई कहाँ है, आपसे यह भी तो पूछ सकता है कि दुबई है कहां, ये आपसे सिंपल पूछ लेता है अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट का परिषद, क्रिकेट परिषद का मुख्यालय कहां है, तो यहां दुबई ना दिया होता तो आप कहेंगे अमीरात। याद रखिए अमीरात, जिसे कहते हैं संयुक्त अरब अमीरात, ठीक है, याद रखिए इस बात को, ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। ये संयुक्त अरब अमीरात में दुबई स्थित है और दुबई में ही है, और इसको हम सिंपल अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट को आईसीसी भी बोलते हैं, याद रखिए आईसीसी बोलते हैं, इसे इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसको बहुत जरूरी है। और इसकी स्थापना कभी आपसे पूछ ले, इसकी स्थापना कब हुई थी, तो आप कहोगे 1909 में इसकी स्थापना हुई थी। लिख लो मेरे रसगुल्लो, समझ रहे हो मेरी बात को। उसकी बात करें, ठीक है, इसमें ये जो अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद है, इसके जब इसकी स्थापना हुई थी 1909 में, तो उसमें कितने देश इसके सदस्य थे, ठीक है। कभी पूछ ले कितने देशों ने इसकी सदस्यता दी थी, तो आप कहोगे 104 देश इसके सदस्य बने थे अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के, इस बात को याद रखना। जिसमें जिसमें बात की जाए 12 पूर्व सदस्य थे, इसमें क्या थे, 12 पहले से ही सदस्य थे, और उसके बाद में बानवे जो थे, बानवे, बानवे ने एरोटिन एस सदस्य और पारित किए गए थे। तो अब जो प्रेजेंट में है वो 104 देश है जो अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट के परिषद के मुख्यालय है, और अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के जो देश सदस्यता ली गई है वो टोटल देशों की संख्या 104 है। इस प्रकार से याद करिएगा, ठीक है। और इसका मुख्यालय कहाँ है, दुबई। कहाँ है, अमीरात में, ठीक है, अमीरात। इसकी स्थापना कब हुई थी, 1909 में, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है, कभी आपसे पूछ ले, बताइए भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है। सभी का आंसर आएगा, एक बार देखते हैं कमेंट सेक्शन में कौन देता है। हाँ, भारतीय विज्ञान संस्थान जिसे कहते हैं इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, कहाँ स्थित है?
बहुत ही बढ़िया, सभी का बेंगलुरु आना चाहिए। और बेंगलुरु कहाँ है भाई? बेंगलुरु कहाँ पड़ता है? तो आपको के कर्नाटक। कहाँ पड़ता है भाई? बेंगलुरु कहाँ है? कर्नाटक। कर्नाटक, बेंगलुरु की राजधानी कर्नाटक, कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है, याद रखिए, ठीक है। इस प्रकार से बेंगलुरु हो जाएगा, ठीक है, कर्नाटक बेंगलुरु, ओके। सभी बात करें, चेन्नई तमिलनाडु की है, ओके, हाँ सभी की, बहुत ही बढ़िया। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए इज राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजधानी में है इसके बेंगलुरु में, कौन सा? तो आपको भारतीय विज्ञान संस्थान, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, national institute of science. Next question आता है, रामायण ग्रंथ किसने लिखा? भाई रामायण ग्रंथ था वो किसके द्वारा लिखा गया था? अब बताओ रामायण किस किसने लिखी थी, आप ये बताइए। तो सभी का आंसर आना चाहिए, रामायण जो थी वाल्मीकि द्वारा लिखी गई थी, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ऑप्शन नंबर ए सभी को पता होना चाहिए, बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं ऐसे क्वेश्चन। अब कभी कभी इसके अंदर आता है कि जो वाल्मीकि द्वारा लिखी गई थी, तो जो वाल्मीकि थे वो कौन थे? वाल्मीकि तो और किस नाम से जाना जाता था? तो आप कहोगे उसे आदि कवि के नाम से भी, कवि के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है। <clears throat> ठीक है, किसके? आदि कवि के नाम से भी जाना जाता था। अभी कभी पूछ ले इसमें श्लोक कितने थे, रामायण के अंदर कितने श्लोक थे, तो आप कहोगे चौबीस हजार श्लोक थे। रामायण के अंदर कितने श्लोक हैं? तो सभी कहेंगे चौबीस हजार श्लोक हैं। और इसकी जो कांड की बात कर दे, इसमें कांड कितने हैं, तो आप कहोगे छह कांड थे। कितने? छह कांड थे रामायण में। कांड को हम अध्याय कहते हैं, याद रखिए, कांड का मतलब वो नहीं है गलत, अध्याय, कांड को हम अध्याय कहते हैं, ठीक है। इतने पाठों में डिवाइड है, छह पाठों में, ठीक है। हाँ <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बोला गया सूर्य मंदिर कहां स्थित है? बताइए सूर्य मंदिर कहां स्थित है, कहां पर स्थित है, आप बताइए सूर्य मंदिर कहां पर स्थित है? <clears throat> बहुत ही बढ़िया, सभी का आंसर चाहिए कोणार्क में स्थित है। और कोणार्क कहां है? उड़ीसा में है, आप सभी को पता है। कहां भाई कोणार्क कहां है? उड़ीसा में है। तो याद इस प्रकार से याद कर सकते हैं कि सूर्य मंदिर की जब भी बात करें तो सूर्य क्या होता है, पूरब से उगता है और उड़के हुए पश्चिम में पहुंच जाता है, आपको पता है पश्चिम में छुप जाता है, तो उड़ता है मतलब उड़ीसा, ठीक है, कोणार्क उड़ीसा, इस प्रकार से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां हम बात करने वाले हैं, देखो ये क्वेश्चन बहुत जबरदस्त है आपके सामने। यहां बोला गया है भारत और पाकिस्तान, देखो यहां भारत बोला गया है, पाकिस्तान बोला गया है, श्रीलंका के अलावा वह कौन सा एशिया देश है जहां मुद्रा रुपया है, जहां की मुद्रा रुपया है? मतलब कि एशियाई जो देश हैं उनमें चार देश ऐसे हैं जिनकी मुद्रा रुपया है। तो एक तो हमारा भारत है, इसमें रुपया चलता है, एक तो पाकिस्तान है उसमें भी रुपया चलता है, और एक है श्रीलंका, इसमें भी रुपया चलता है। एक देश और है जिसमें रुपया चलता है, तो आप सभी का आंसर आएगा नेपाल, एक ऐसा देश है जिसमें रुपया चलता है। तो एशियाई देशों की बात करें टोटल, तो चार ऐसे देश हैं जिसमें रुपया चलता है, भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका और नेपाल। आंसर ऑप्शन नंबर सभी का बी आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोरोना वायरस का जो आधिकारिक नाम क्या था? आधिकारिक नाम, कोरोना वायरस को कौन से नाम से जानते थे? तो आप सभी को यार ये तो पता हो कोविड नाइनटीन चल रहा है भाई, टीका लगवा लो, तो वही answer option number D. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, प्रसिद्ध गीत जो था सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसके, है ना, तो ये रचना किसकी थी ये बताइए, बताओ कौन देखते हैं, कौन कमेंट सेक्शन में सबसे पहले आंसर देता है, ये तो सभी को पता होगा यार। <clears throat> बताओ, सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं उसके, ये बताओ ये किसका था? मोहम्मद इकबाल का। भाई सभी का ऑप्शन नंबर क्या आना चाहिए? भाई बी इज राइट है, option number B is right है, ठीक है। राष्ट्रीय गान वगैरह नहीं है ये, <laughs> ठीक है, ये गीत है, प्रसिद्ध गीत था सारे जहां से अच्छा, ये मोहम्मद इकबाल का है, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक है जो पवित्र ग्रंथ गीता, ये भी बहुत ज्यादा, रामायण और गीता बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, एग्जाम में पूछ लेता है, ये किसके द्वारा लिखी गई थी? अब गीता किसके द्वारा लिखी गई थी आपको ये तो पता है भाई, वाल्मीकि द्वारा रामायण लिखी गई थी, तो गीता तो लिखेंगे नहीं वो, ठीक है। अब ये बताओ गीता किसके द्वारा लिखी गई थी? तो कालिदास द्वारा भी नहीं लिखी गई थी, ये लिखी गई थी वेद व्यास द्वारा, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएगा, गीता वेद व्यास द्वारा लिखी गई थी, option number C is right है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ये देखिए एक बार, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे, बताइए भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? हाँ, बहुत ही बढ़िया। मुगल साम्राज्य की बात की जाए, अब देखिए जब मुगल साम्राज्य कब आया था, तो आपको यह पता होगा जब इब्राहिम लोधी को जब हराया गया था, कब हराया गया था? पानीपत के प्रथम युद्ध कब हुआ था दोस्तों? तो 1526 में। 1526 में जब हराया गया था पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोधी को, तो बाबर द्वारा, कब किसके द्वारा हराया गया था? आपको बाबर द्वारा। तो बाबर द्वारा जब हारने के बाद, जब इब्राहिम हार गया, बाबर जीत गया, तब उसने मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी भारत के अंदर बाबर ने। तो ऑप्शन नंबर यहां ए इज राइट रहेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। <clears throat> बहुत अच्छे पॉइंट है और मैं बेसिक तौर पे आपको बता रहा हूं ताकि आपको हमेशा याद रहे ऐसे क्वेश्चन रिपीटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कामाख्या देवी मंदिर किस राज्य में स्थित है? कभी एग्जाम में आता है कि कामाख्या देवी मंदिर बहुत ही ज्यादा ये प्रसिद्ध है, कामाख्या देवी मंदिर। अब एक बात हमेशा याद रखना, मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, तो कामाख्या, देखो कामाख्या देवी मंदिर है कि हर एक इंसान की जो कामना होती है वो पूरी हो जाती है इस मंदिर में। ये देवी मंदिर है, ये किस राज्य में स्थित है हमसे ये पूछा है, तो आप हमेशा याद रखना ये असम में स्थित है, ठीक है। कहां है भाई? असम में स्थित है। और असम क्या है? असम के अंदर दिसपुर जो है ना, दिसपुर इसकी राजधानी, असम की राजधानी क्या है? दिसपुर। तो दिसपुर में स्थित है, याद रखना। और ये क्या है? आप कहोगे गुवाहाटी, जो कह सकते हैं जो गुवाहाटी है, गुवाहाटी, ठीक है, गुवाहाटी के एक पर्वत है, गुवाहाटी के पास एक पर्वत है जिसे कहते हैं नीलाचल पर्वत, याद रखिए नीलाचल पर्वत, ठीक है, नीलाचल पर्वत है।
नीलाचल पर्वत, ठीक है, नीलाचल पर्वत पर स्थित है गुवाहाटी में, और ये असम में है। दिसपुर राजधानी है, असम की राजधानी दिसपुर में है, याद रखिए। कामाख्या मंदिर बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, नीचा और नीलाचल पर्वत पर स्थित है गुवाहाटी में, जो दिसपुर से लगभग में आठ से दस किलोमीटर दूर पड़ता है गुवाहाटी, तो वहां स्थित है। ऑप्शन नंबर यहाँ डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, असम याद रखना हमेशा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहां बोला गया है सर्वोच्च गैर सैनिक वीरता पुरस्कार पदक कौन सा है? सर, यहां बोला है सर्वोच्च गैर सैनिक वीरता की बात करें वो पुरस्कार कौन सा है, बताइए। तो सभी का आंसर आना चाहिए अशोक चक्र। कौन सा भी अशोक चक्र गैर सैनिक वीरता के लिए दिया जाता है, और ये क्या है, एक राष्ट्रपति द्वारा दिया जाता है। कभी पूछ ले कि अशोक चक्र किसके द्वारा दिया जाता है, तो आप सभी का आंसर आएगा राष्ट्रपति द्वारा, ठीक है, राष्ट्रपति द्वारा ये दिया जाता है, ठीक है। और ये किन्हें दिया जाता है कभी आपसे पूछ ले तो इन्हें नौसेना, वायुसेना, थल सेना, सेनाओं के लिए दिया जाता है, ठीक है, थल सेना वायुसेना के जवानों के लिए दिया जाता है अशोक चक्र। ऑप्शन नंबर यहां डी इज राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे बोला गया है, देखिए मार्क्सवाद का मुख्य समर्थक किसे माना जाता है, बताओ मार्क्सवाद का मुख्य समर्थक किसे माना जाता है? तो आप सभी का आंसर आएगा इसे कार्ल मार्क मार्क्स को माना जाता है। ऑप्शन नंबर यहां बी बिल्कुल सिंपल तरीके से, जो मार्क्स दे रखा है मार्क्सवाद, तो मार्क्स लिख दीजिए, ऑप्शन नंबर यही होगा कार्ल मार्क्स, बिल्कुल सिंपल तरीके से, इस प्रवर्तक यही है, बाकी कुछ नहीं हुआ। अब हम बात भाग नंबर टू, यहां से जो पंद्रह क्वेश्चन हमारे क्लियर हो गए, पंद्रह यहां और देखेंगे जो है हमारे समान विज्ञान से आधारित Army GD, बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम दो हज़ार बाईस के लिए। मैं आपसे वादा करता हूं यहां से बाहर कुछ नहीं जाने वाला, इनको पढ़ लेना, वीडियो देख लेना, पेपर देने चले जाना, जाओ, मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको वर्दी मिलेगी सौ परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है निम्नलिखित, इस क्वेश्चन को एक बार देखिए, ये निम्नलिखित में से सबसे भारी किरण कौन सी है? सबसे भारी किरण, अब देखो सबसे भारी जब भी किरण की बात करें तो हमेशा याद रखना सबसे पहले कौन आता है, तो आपको क्या अल्फा बीटा गामा यही तो किरणें होती है, तो अल्फा जो होती है वो सबसे भारी किरण होती है, तो यहां सबसे ज्यादा ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे, अल्फा किरण सबसे भारी होती है, इस बात को हम याद रखेंगे हमेशा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में है, यहां बोला गया है रक्त में उपस्थित हीमोग्लोबिन एक जटिल प्रोटीन है जो ठीक है, जिसमें से डॉट डॉट संपन्न होता है। तो आपको पता है लोहा पाया जाता है, चांदी सोना तो पाया नहीं जाता होगा खून के अंदर, लोहा की मात्रा होती है थोड़ी सी, होती है नहीं होती है बताओ, हीमोग्लोबिन में लोहा की मात्रा होती है, तो वही आंसर तो हमसे पूछ रहा है कि रक्त में उपस्थित हीमोग्लोबिन एग्जैक्टली प्रोटीन है जो कि संपन्न होता है लोहे से होता है। ऑप्शन नंबर क्या होगा भाई, डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया हास गैस रासायनिक सूत्र क्या होगा। हास गैस का मतलब क्या होता है, जिसे हम लाफिंग गैस कहते हैं, मतलब इसे सूंघने से हमें क्या हो जाए भाई, हंसी आने लगे, लाफिंग गैस, हास गैस, यही तो गलत है। अब कभी भी ये पूछ ले तो एन पर देखो हमने क्या मारा, दो मार दिया। एन को हमने क्या किया, एन एक बंदा था उसको हमने दो मार दिए। अब दो मारने लगे तो वो आ, आंसू ओ से हो जाएगा, आंसू आंसू निकलने लगे उसको भैया। अब क्या हुआ, आंसू निकलने लगे, हंसेगा तो आंसू तो निकलेंगे ना, एन के दो मार दिए तो ओ, आंसू आंसू निकलने लगे, तो एन टू ओ इस प्रकार से हम याद कर लेंगे। याद रखना लाफिंग गैस एन टू ओ, क्या हुआ एन टू ओ, ऑप्शन नंबर क्या हुआ सी पर हम सबका आंसर होगा। एन टू ओ क्या हुआ, हास्य गैस, लाफिंग गैस हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सा गैस उत्कर्षी गैस नहीं है। तो आपको कभी भी आ जाए उत्कर्षी गैस को हम अक्रिय गैस भी कहते हैं। बेटा क्या कहते हैं, अक्रिय गैस भी बोलते हैं, ठीक है, अक्रिय गैस, ठीक है। उत्कर्ष गैस को हम अक्रिय गैस भी कहते हैं। और अक्रिय गैस की जो टोटल छह अक्रिय गैस होती है जो शून्य वर्ग में आती है, अक्रिय गैस की संख्या कितनी होती है भाई, छह होती है। जस्ट मोमेंट रुकेंगे बस एक मिनट। कितनी होती है अक्रिय गैसों की संख्या, तो आप सभी कहेंगे भाई छह होती है। कौन कौन सी होती है तो लिख लो, नोट कर लो, बहुत जरूरी है। यहां से एक क्वेश्चन यूपी पुलिस में भी पूछा गया था, बहुत बार पूछा जाता है, इसलिए मैं आपसे कहता हूं। और हमसे पूछा है नहीं तो आप तो वैसे ही बता दोगे कि ऑक्सीजन नहीं होगी, तो ऑप्शन नंबर ए आप लगा दोगे, मुझे पता है आप इसका आंसर लगा दोगे ए, बिल्कुल ठीक है। लेकिन अभी कभी पूछ ले आखिरी गैस कौन सी है, ऑक्सीजन भी दे रखी हो, नाइट्रोजन बहुत सारी दे रखी हो, तो आप क्या हो, तो देखो सबसे पहली होती है देखो नियॉन, नियॉन को एनी कहते हैं, ये भी एक उत्कर्ष गैस होती है। एक होता है हीलियम एच ई, ये भी होती है, आर्गन ए आर होती है, और उसके बाद में होती है एक जिसे कहते हैं, देखो लिख लो क्रिप्टॉन, क्रिप्टॉन क्या होती है जिसे के आर कहते हैं, और जेनॉन होती है एक, जेनॉन याद रखिए, जेनॉन, जेनॉन जो गैस होती है वो होती है एक्सी, और एक होती है रेडॉन, याद रखो रेडॉन, ठीक है। तो रेडॉन होती है वो होती है आर एन। तो कितनी हो गई, एक दो तीन चार पांच छह, ये छह गैस होती है। अक्रिय गैस को ही उत्कर्ष गैस बोलते हैं, इस मोस्ट इंपोर्टेंट है। हमसे पूछा है कौन सी नहीं है, तो आप हो गए ऑक्सीजन नहीं होती है, बाकी देखो ये सारी मिल गई, तो इज राइट, ओके, कोई दिक्कत किसी को, आप याद रखना एनी, देखो N E H E, N E H E X E, याद रखो इस प्रकार से याद लिख लो, एन ई एच ई और एक्स ई, ठीक है, ये तीन हो गई। उसके बाद में ए आर और एन, ए आर, उसके बाद के R, A R के आर और आर एन, बस इतना याद कर लो। इस इस टॉपिक से लिखो आप, समझ में आ जाएगा। देखो एन ई एक्स ई, देखो N E H E X E, N E H E X E, N E H E X, इस प्रकार से याद करो, N E H E X E, A R K R R N, A R K R R N, A R R A R K R R N, बस इस प्रकार से याद कर लो, कोई दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलिए। यहां हमसे बोला गया है किस विटामिन से हड्डियों को मजबूती मिलती है, तो आपको सभी पता होगा विटामिन डी जो होता है वो हमारी हड्डियों को कैल्शियम प्रदान करता है, ठीक है, तो यही हड्डी मजबूत होगी, तो option number D is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, देखिए ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि वीसीजी, जो वीसीजी का जो टीका लगता है उसका उपयोग रोकथाम किस रोग के रोकथाम के लिए किया जाता है, ठीक है, तो कौन से रोग के उपयोग रोकथाम के लिए किया जाता है, तो कौन से ऐसा रोग है जिसके रोकथाम के लिए बीसीजी का टीका प्रयोग करते हैं, तो आपको याद रखना इसके लिए हमेशा टीबी का यूज करते हैं।
टीबी वाले जो टीबी वाले वायरस, और टीबी को हम क्या एक और नाम से जानते हैं जिसे कहते हैं तपेदिक, तपेदिक के नाम से। तो बीसीजी का टीका टीबी और तपेदिक में यूज किया जाता है। ऑप्शन देखिए ता से हो जाएगा टी, इस प्रकार से याद रखिएगा तपेदिक, ठीक है, याद रखिए ता से हो जाएगा टी, टी से टीबी और तपेदिक। ओके, कोई दिक्कत किसी को? बीसीजी का टीका। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। यहां कह रहा है पीतल में शामिल होता है। भाई पीतल जब बनता है तो वो क्या क्या चीजों से बनकर बना होता है, मैं आपको सिंपल ट्रिक बता दूं। जब हम पीतल में हम पानी भर देते हैं, याद रखो ये पीतल का बर्तन है और इसमें हमने क्या भर दिया भाई, पानी भर दिया। जब पानी भर देते हैं तो आपने कभी कभी देखा होगा, यदि आपके घर में होगा तो उसके अंदर काजी जम जाती है, मतलब काली काली टाइप की काजी जम जाती है। क्या जम जाती है? का और जी, क्या जम जाती है? का और जी, क्या जम जाती है? का जी, काली काली टाइप की काजी, काई टाइप की हो जाती है काजी। तो का से क्या हो जाएगा देखो कॉपर, और जी से क्या हो जाएगा जिंक। और कहीं दिख रहा है तुम्हें? नहीं दिख रहा। तो कॉपर जिंक, कॉपर जिंक। पीतल किसकी बनी होती है? कॉपर और जिंक के मिश्रण से पीतल बनती है। आप सिंपल तरीके से याद कर दे, क्या जम जाती है? काजी, तो काजी copper zinc, option number C. Next question, बिल्कुल सिंपल तरीके से हम याद कराएंगे आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है लेड, जो लेड पेंसिल बनाने में प्रयोग होने वाला पदार्थ कौन सा है? देखिए जब लेड पेंसिल जो बनाई जाती है तो उसमें ग्रेफ ग्रेफाइट का प्रयोग होता है। सिंपल तरीका है, ये तो कुछ ज्यादा फालतू पढ़ने की जरूरत नहीं है, मतलब ये सबको पता है। लेड पेंसिल बनाने के लिए ग्रेफाइट का यूज किया जाता है, option number C. Next question को देखिए, यहां बोला गया निम्न में से कौन बायोगैस का प्रमुख घटक है? आपको पता होगा बायोगैस जो होती है सबसे ज्यादा मीथेन पाया जाता है। सबसे ज्यादा मीथेन कितना जाता है आपको पचपन से पता है पिछहत्तर परसेंट तक मीथेन पाया जाता है। सब बताना बहुत इंपॉर्टेंट है। और बाकी जो बात की जाए मीथेन के अलावा जो होता है डाइऑक्साइड पाई जाती है, डाइऑक्साइड। अब डाइऑक्साइड कौन कौन सी होती है? वो होती है पच्चीस परसेंट से पैंतालीस परसेंट तक पाई जाती है। यदि पचपन परसेंट मीथेन होगा तो पैंतालीस परसेंट उसमें डाइऑक्साइड होगी, यदि पिछहत्तर परसेंट उसमें मीथेन है तो पच्चीस परसेंट डाइऑक्साइड होगी, और बाकी अन्य zero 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 two percent इस प्रकार से ऑक्सीजन मीथेन मतलब सब कुछ होता है, थोड़ा थोड़ा तो होती है, लेकिन सबसे ज्यादा हमसे पूछा है प्रमुख घटक कौन है, तो आप मीथेन होता है। बायोगैस का प्रमुख घटक जो होता है वो मीथेन होता है, ठीक है, जिसे मीथेन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां हमसे पूछा गया है कि यहां बोला गया है मेंडलीफ की आवर्त सारणी किस पर आधारित है? तो मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी थी वो किस पर आधारित थी बताओ, सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताओ क्या इसका आंसर होगा। सभी लोग कमेंट सेक्शन में एक बार बताएंगे कि मेंडलीफ की आवर्त सारणी किस पर आधारित है। तो सभी का आंसर आना चाहिए भाई, क्या आएगा? परमाणु भार पर आधारित है। किस पे? परमाणु भार पर आधारित है मेंडलीफ की आवर्त सारणी। तो ऑप्शन नंबर सभी बी राइट देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन को एक बार देखिए। यहां बोला गया है।
देखिए दोस्तों यहां जो बोला गया है इस क्वेश्चन को देखेंगे, यहां बोला गया है संतरे में विटामिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो संतरे के अंदर आप जानते हैं संतरा खट्टा टाइप का होता है, तो उसमें विटामिन सी ही पाया जाएगा, बिल्कुल राइट है संतरा। तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी, बी ऑप्शन राइट होगा। यहां बोला गया है बर्फ का गलनांक की बात करें तो बर्फ का गलनांक कितना होता है? यार बर्फ कब जम जाएगा? जब आप कहोगे जब जीरो डिग्री सेल्सियस पर कुछ होगा तो बर्फ ही जमता है। तो जब बर्फ जीरो डिग्री सेल्सियस पर जब जम जाएगा, यदि आपसे सेल्सियस में दे रखा है तो बर्फ का गलनांक जीरो डिग्री सेल्सियस होता है, लेकिन यदि केल्विन में दे रखा हो तो आप क्या करोगे? तो कहोगे दो सौ तिहत्तर केल्विन। याद रखना दो सौ तिहत्तर केल्विन, केल्विन की बात करें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, केल्विन भी पूछ सकता है कभी कभी, इसलिए केल्विन को भी याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी धातु को लोहे के साथ प्रयोग करने से, लोहे के साथ प्रयोग करने से स्टेनलेस स्टील बनती है? अब बताइए, स्टेन कह सकते हैं स्टेनलेस स्टील जो बनती है वो कौन से धातु के प्रयोग करने से बनती है? तो सभी का आंसर आएगा, क्या बनती है? सी आर, हमने बताया था ना आपको। क्रोमियम, जो क्रोमियम होता है, क्रोमियम जिसे बोलते हैं, क्रोमियम के प्रयोग से क्या बनता है? स्टील, स्टील बनती है। और इसका जो परमाणु भार की बात की जाए, इसका जो पर, परमाणु संख्या की बात की जाए वो 24 होता है, इस प्रकार से याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, लास्ट क्वेश्चन नहीं तो अभी एक क्वेश्चन और है, इस क्वेश्चन को एक बार चेक करिए। यहाँ कह रहा है आकाशीय पिंडों को देखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो आप आकाशीय पिंडों को खगोल दूरदर्शी द्वारा भी देखा जाता है, ये बात सही है, दूर की वस्तु को देखने के लिए खगोल दूरदर्शी का यूज है। लेकिन आकाशीय पिंडों की जब भी बात करें तो आप क्या बताएंगे? टेलीस्कोप का यूज किया जाता है। किसकी? टेलीस्कोप का यूज किया जाता है आकाशीय पिंडों को देखने के लिए। किसके? टेलीस्कोप का यूज किया जाता है आकाशीय पिंडों को, लेकिन दूर की वस्तु को देखने के लिए खगोलीय दूरदर्शी का यूज किया जाता है। ओके, समझ में आ गया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। ये क्वेश्चन बोला गया है मनुष्य के शरीर के किस अंग द्वारा रक्त का शुद्धिकरण किया जाता है? तो मनुष्य का कौन सा ऐसा अंग है जिसके द्वारा रुधिर का शुद्धिकरण होता है, छनता है, वो शुद्ध होता है? तो आप कहोगे आंत के द्वारा तो होता नहीं है, हृदय द्वारा भी नहीं होता क्योंकि पंपिंग का काम करता है। फेफड़े तो भैया क्या करेंगे, ऑक्सीजन लेंगे और ऑक्सीजन को ब्लड में ऑक्सीजन देंगे और सेंड कर देंगे। हमारे पास क्या बचा, गुर्दा, जिसे हम किडनी कहते हैं, तो किडनी द्वारा बनता है। तो आपकी आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताना। मैं आशा करता हूं कि वीडियो पसंद आई होगी और ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके एग्जाम 2022 में। Army gd को हम कुछ भी हो जाए वर्दी लेकर आएंगे। तो ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए बाय।